Hello friends, welcome to modern classes. देखिए आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं नाव धारा का नेक्स्ट टाइप पढ़ने वाले हैं और इस टाइप में जो प्रश्न के प्रकार को देखेंगे कुछ इस प्रकार से होगा। अनुकूल और प्रतिकूल दोनों चालों पर आधारित प्रश्न, यानी कि अनुकूल दिशा में यानी धारा के अनुकूल दिशा में भी नाव चले या प्रतिकूल दिशा दोनों पर जब चले तो उससे रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम बनेंगे उन सारे प्रॉब्लम को हम लोग इस वीडियो के तहत सीखने का प्रयास करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके लेटेस्ट नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। देखिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है। हालांकि हम पहले से बता चुके हैं, सिर्फ थोड़ा सा बात हम करेंगे, ध्यान समझिएगा। इसको हम मान के चल रहे हैं क्या धारा है, जैसे यह नदी हो गया, इसमें ऐसे करके धारा चल रही है और इस धारा की दिशा हम मान के चल रहे हैं इस दिशा में है, और एक नाव है देखिए यहाँ, और इस जो यह नाव है इस नाव की जो दिशा है एक बार इसके साथ चल रहा है यानी इसी दिशा में चल रहा है, इसको हम लोग अनुकूल दिशा कहेंगे, और एक बार इसके जस्ट विपरीत दिशा में चल रहा है यानी कि प्रतिकूल दिशा में कह रहे हैं। यानी इस बात को सिर्फ समझना होगा। तो उस पीरियड में होगा क्या, जब ये दोनों एक दूसरे के दिशा में चलेंगे यानी अनुकूल दिशा में, तो उस पीरियड में इन लोगों का जो चाल होगा जोड़ा जाएगा, और जब दोनों विपरीत दिशा में चल जाए चलेंगे तो उस पीरियड में जो इन लोगों का चाल होगा वो क्या होगा, घटाया जाएगा। बस इतना ही कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना है। अब देखिए हम लोग सोल्व करते हैं क्वेश्चन को और उसके आधार पर समझने का प्रयास करते हैं। तो चलिए देखिए हमारा पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। एक नाव नदी में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने और पुनः वापस आने में चार घंटे का समय लेती है। यदि नदी का वेग दो किलोमीटर प्रति घंटा तथा स्थिर जल में नाव की चाल चार किलोमीटर प्रति घंटा हो तो दोनों स्थानों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। ध्यान से समझिएगा, एक नदी है और इस नदी में धारा चल रही है और इस बिंदु यहाँ से मान लीजिए इस बिंदु को और इस बिंदु को यहाँ से लेकर यहाँ तक एक नाव है जो कि इसको जाके फिर से वापस भी आ जा रही है। समझिएगा थोड़ा सा, यह नाव इसमें जाके यहाँ से लेकर यहाँ तक जा रही है, फिर पुनः वापस भी आ जा रही है। और इसमें बताया जा रहा है कि ये सब कार्य करने में उसे समय जो लग रहा है टोटल चार घंटे का समय लग रहा है, यहाँ तक बताया जा रहा है। उसके बाद हमें बताया जा रहा है क्या कि यदि नदी का वेग जो है, यानी कि जो नदी का वेग यानी कहें तो ये जो धारा है इसका वेग बताया जा रहा है क्या दो किलोमीटर प्रति घंटा है, दो किलोमीटर प्रति घंटा। उसके बाद बताया जा रहा है क्या कि जो नाव है वह स्थिर जल में चल पा रही है, यानी इस नाव की जो चाल है वह क्या है तो चार किलोमीटर प्रति घंटा। यह स्थिर जल में चार किलोमीटर प्रति घंटा चल रही है। जब नदी में चल रही है तो बताया क्या जा रहा है कि यह यहाँ तक जाती है फिर वापस आ जाती है। इसका जस्ट थोड़ा सा मीनिंग सिर्फ निकालेगा तो इसका अर्थ यह है कि एक बार अनुकूल दिशा में जा रही है और एक बार प्रतिकूल दिशा में वापस आ रही है। थोड़ा समझिएगा तो यहाँ से आप आसानी से क्लियर कर सकते हैं। सबसे पहले जब जाएगी यानी कि इसको हम कह सकते हैं अनुकूल, अनुकूल, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, मात्रा पे ध्यान ना दीजिएगा। अनुकूल जो चाल होगा वो क्या होगा भाई? तो आप बोलेगा सर अनुकूल चाल तो आप बताए थे कि जोड़ के होगा, यानी इस दिशा में जा रही है, इसी के दिशा में, तो चार और दो मिला के छः किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा इसका चाल कहाँ, इस नदी में। यदि प्रतिकूल की बात करें तो प्रतिकूल क्या होगा भाई? तो प्रतिकूल में आप बोलिएगा सर इसको घटा के होगा, यानी छः में से, सॉरी चार में से दो को घटाइएगा तो क्या हो जाएगा, दो किलोमीटर प्रति घंटा। यहाँ तक क्लियर है। अब इन दोनों चालों से एक बार जाया जा रहा है, एक बार वापस आया जा रहा है, तो उस पीरियड में चार घंटे का समय लग रहा है। तो समय बराबर तो आप जानते हैं क्या होता है, speed, sorry distance by speed होता है। इस बात को तो आप अच्छी तरह से जानते हैं। हम मान के चल रहे हैं इस दूरी को निकालना है कि कितना दूरी है, तो हम मान के चल रहे हैं कि वह दूरी जो है वह डी है, ऐसा हम मान के चल रहे हैं। तो उस पीरियड में जो चार घंटे का समय लग रहा है कैसे लगेगा भाई? जो डी है तो डी को तय किया एक बार किस स्पीड से, छः के स्पीड से, और एक बार तय किया डी के आ, मतलब दूरी को दो के स्पीड से तय किया। जब एक बार ऐसे तय किया और एक बार ऐसे तय किया तो यहाँ से जो निकलने वाला समय है, फिर यहाँ से निकलने वाला समय है, समझ पा रहे हैं? यहाँ से तो आप समझ पा रहे होंगे ना कि डिस्टेंस बाई स्पीड करेंगे यदि सपोज that, तो वहाँ से निकलेगा क्या, टाइम निकलेगा, यानी जाने वाला टाइम और यहाँ आने वाला टाइम, इन दोनों टाइम को जोड़ा जा रहा है तो चार घंटे का समय निकल रहा है। यहाँ से डी का वैल्यू आप निकाल सकते हैं, तो आप आसानी से निकाल पाएंगे कि यह कितना दूरी है इन दोनों बिंदु बिंदुओं के बीच की दूरी। यानी चार बराबर क्या कह सकते हैं भाई, चार और छः का एलसीएम छः हो जाएगा, छः दुना के सॉरी हाँ छः हो जाएगा, एक हो जाएगा, यानी डी हो जाएगा प्लस दो तीन छः तीन डी हो जाएगा, यहाँ से फोर डी हो जाएगा यहाँ तक, अब फोर डी बाई सिक्स हो जाएगा, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा और डी बराबर क्या हो जाएगा, सिक्स किलोमीटर। यहाँ तक आप अच्छी तरह से समझ पा रहे हैं। क्वेश्चन बनाना इसमें बहुत ज़्यादा कठिन बात नहीं है, सिर्फ समझना बहुत बड़ी बात होती है। यदि आप समझ जाते हैं तो वह आपके लिए क्वेश्चन आसान हो जाता है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। नदी का जल प्रवाह तीन किलोमीटर प्रति घंटा है तथा एक नाविक स्थिर जल में सात किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नाव चला लेता है। नदी के साथ साथ बीस किलोमीटर जाने और पुनः वापस आने में कितना समय लगेगा? ध्यान से समझिएगा। यहाँ बताया क्या जा रहा है कि जो नदी है, मान लेते हैं, देखिए ऐसा करके नदी है, हालांकि दोनों तरफ से खुला है, इस बात को मानिएगा, और इस दिशा में नदी चल रहा है। तो यहाँ बताया जा रहा है कि जो जल प्रवाह है, यानी ये जो जल है उसका जो प्रवाह हो रहा है तीन किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से हो रहा है, और एक नाव है जो कि स्थिर जल में सात किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से चल पा रही है। जो नाव है वह क्या कर रही है, ध्यान दीजिएगा, इसको ऊपर हम लिखेंगे तो अच्छा रहेगा, सात किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से चल पा रही है। लेकिन इसको क्या करना है, इस नदी में उतार कर इसे बीस किलोमीटर लेकर जाना है आगे और बीस किलोमीटर फिर वापस आना है, समझ पा रहे हैं। और ऐसा करने में टोटल इसमें पूछा जा रहा है कि कितना समय लगेगा, आप बताइए। तो ध्यान से देखिएगा, जब अनुकूल रहेगा, अनुकूल जब अनुकूल इसका चाल देखा जाएगा, नहीं जब जाएगा इसी दिशा में 20 किलोमीटर की दूरी तय करेगा तो उस पीरियड में जो चाल होगा अनुकूल चाल क्या हो जाएगा भाई, जोड़ के होगा, यानी सात और तीन दस किलोमीटर प्रति घंटा होगा। उसी तरह से यदि प्रतिकूल देखा जाए तो प्रतिकूल क्या होगा, सिर्फ हम लिख रहे हैं, आपको लिखने की कोई जरूरत नहीं, सिर्फ समझाने के लिए लिखा जा रहा है, आप आसानी से इसको सोल्व कर सकते हैं। तो इसको इसको घटाएंगे तो चार तीन सात यानी चार किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। इस बात को आप अच्छी तरह समझ रहे हैं। और हमसे पूछ रहा है कि समय ज्ञात कीजिए, आखिर कितना समय लगेगा। और जो डिस्टेंस बताया जा रहा है भाई, डिस्टेंस 20 किलोमीटर का, यानी दूरी जो है 20 किलोमीटर की दूरी तय करना है, एक बार जाना है फिर पुनः वापस आना है। तो जाने में लगा समय क्या होगा भाई, तो जाने में जो लगा समय होगा तो समय बराबर तो दूरी बटा में चाल होता है, यहाँ तक तो आप समझते ही हैं। तो दूरी हमारा क्या है 20, अब बटा में जो चाल है जाने के पीरियड में अनुकूल दिशा में चल रहा है तो ऐसा समय लगेगा। उसी तरह से यदि आने के विषय में देखा जाए तो आने के विषय में भी जो समय लगने वाला है तो 20 अब बटा में क्या हो जाएगा, स्पीड यानी कि चार हो जाएगा। इसके द्वारा जाने में समय, आने में समय, इन दोनों समयों को यदि जोड़ देते हैं हम तो जो समय निकलेगा वो आसानी से हम निकाल पाएंगे आखिर समय क्या निकलेगा। देखिए दस दूना के बीस दो बार में, चार पाँचे बीस, पाँच दो सात घंटे का समय लगा। देखिए हालांकि यह बहुत ही नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन है, लेकिन सबसे बड़ी बात यही होती है कि इन सभी छोटे-छोटे बातों को पकड़ के बहुत बड़े क्वेश्चन को भी आप सोल्व कर सकते हैं। तो इस बात पर ध्यान दीजिए कि इसका जो बेसिक है वह कैसे किधर की ओर मोड़ पा रहा है और इसको समझने का प्रयास कीजिए। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है, कल्लू जल प्रवाह के साथ पचहत्तर किलोमीटर तक अपनी नाव तीन घंटे में ले जाकर पुनः पाँच घंटे में वापस आता है। शांत जल में नाव की तथा नदी की चाल ज्ञात कीजिए। शांत जल में नाव किस प्रकार से चल रहा है और जो नदी की चाल है यानी धारा की जो चाल है वह कैसे चल रहा है, इसके विषय में पूछा जा रहा है। थोड़ा समझिएगा, हम ऐसा मान के चल रहे हैं, यह देखिए धारा हो गया और यह हम मान के चल रहे हैं नाव हो गया। नाव की चाल को यदि हम यक्स मान ले रहे हैं और धारा की चाल को वाई, आप बिना माने भी बना सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हम आपको बेसिक से समझाने का प्रयास कर रहे हैं। यह भी मेथड बहुत ज़्यादा बड़ा होने वाला नहीं है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो जब अनुकूल चल रहा है, यानी इस बात को हम अनुकूल के लिए ऐसा कर रहे हैं कि दोनों एक साथ चल रहे हैं, तो जब जा रहा है तो पचहत्तर किलोमीटर की जो दूरी है, इस दूरी को तय करने में तीन घंटे का समय ले रहा है। जब प्रतिकूल चल रहा है तो इसी पचहत्तर किलोमीटर की जो दूरी है उसको पाँच घंटे में तय कर रहा है। इसी बात को ध्यान देना है। और आपसे पूछा जा रहा है कि आप ज्ञात कीजिए कि इसकी जो चाल है वह क्या होगा। ध्यान समझिएगा, एक ही दूरी को दो अलग अलग चालों से तय किया जा रहा है, तो इनके द्वारा जो लिया गया समय होगा वो भी बताया जा रहा है यहाँ। अब थोड़ा समझिएगा, चाल होगा दूरी बटा में समय होगा। दूरी हमें बताया जा रहा है पचहत्तर, और इस हिसाब से देखा जाए तो समय क्या लग रहा है तीन, यानी इस बात से कह सकते हैं कि 25 किलोमीटर प्रति घंटा। यह किस हिसाब से लिए है भाई, इस हिसाब से लिए हैं 25 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि अनुकूल जब चल रहा है तो यक्स प्लस वाई को जोड़ के क्या आएगा भाई, यक्स प्लस वाई को जोड़ के पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा आएगा। इस बात को समझ रहे हैं। उसी तरह से यदि विपरीत दिशा में यानी प्रतिकूल दिशा में देखा जाए तो उस पीरियड में जो स्पीड होगा क्या होगा भाई, तो डिस्टेंस यानी पचहत्तर और जो time है वह पाँच होगा। तो पाँच से करेंगे तो पाँच के पाँच हो जाएगा यहाँ से ऐसे, पंद्रह पाँच पचहत्तर यानी पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होगा। ध्यान दीजिएगा, अनुकूल में चल रहा है तो पच्चीस और प्रतिकूल में चल रहा है तो पंद्रह, यानी यक्स माइनस वाई होगा, यानी कि इसके चाल में से इसका चाल घटाना पड़ेगा हमको, तब जाके निकलेगा क्या पंद्रह। और इसको सोल्व करेंगे तो होगा टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा भाई, पंद्रह में पच्चीस जोड़ेंगे तो तीस दस चालीस हो जाएगा। इस हिसाब से कह सकते हैं कि जो यक्स का वैल्यू होगा क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा, यानी ये इसका जो चाल है बीस किलोमीटर प्रति घंटा है। और बताया जा रहा है कि दोनों को जोड़ के पच्चीस हो रहा है, इसका मतलब यह क्या होगा, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा होगा। आपको एक क्वेश्चन बहुत ही सिंपल भाषा में समझ में आ गया होगा। देखिए थोड़ा सा कम जगह में लिखे हमको ऐसा लग रहा है, यदि ऐसा प्रॉब्लम है तो थोड़ा सा उसको पूरा उसको स्क्रीन में करके देख लीजिएगा, वीडियो समझ में आ जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। एक व्यक्ति शांत जल में 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नाव चलाता है, जबकि नदी का जल प्रवाह 2 किलोमीटर प्रति घंटा है। वह जल प्रवाह के अनुकूल 24 किलोमीटर जाने तथा 16 किलोमीटर प्रतिकूल आने में कितना समय लेगा। ध्यान से समझिएगा, यहाँ कुछ थोड़ा सा डाटा को चेंज किया है। यह धारा हो गया और यह हमारा नाव हो गया, इस बात को मान के चलिएगा। जो बताया जा रहा है क्या कि धारा की जो चाल है वो बताया जा रहा है क्या दो किलोमीटर प्रति घंटा, दो किलोमीटर प्रति घंटा बताया जा रहा है। जो नाव है यानी नाविक जो है उस नाव को किसी शांत जल में दस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चला पा रहा है। यहाँ तक क्लियर है। अब आपको थोड़ा समझना है, यहाँ कहा क्या जा रहा है कि यह जो नाव है अनुकूल दिशा में 20 किलोमीटर की दूरी तय कर, सॉरी 24 किलोमीटर की दूरी तय कर पा रहा है। इस बात को हम पहले लिखते हैं, अच्छा रहेगा। 24 किलोमीटर की दूरी तय कर पा रहा है। उसके बाद बताया जा रहा है क्या कि प्रतिकूल दिशा में 16 किलोमीटर की दूरी तय कर पा रहा है, एक इधर और एक इधर, 16 किलोमीटर। और इसके द्वारा कितना समय लग रहा है और इसके द्वारा कितना समय लग रहा है, यानी time के विषय में हम कह रहे हैं। और इन दोनों time को आप जोड़ के बताइए कि आखिर कितना समय सब लगेगा। तो चलिए थोड़ा सा हम समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले अनुकूल दिशा में कितना समय लगेगा, इसके लिए हम समय को ऐसा कर देते हैं, समय बराबर दूरी बटा में क्या हो जाएगा, चाल। तो दूरी हमारा क्या हो जाएगा भाई, यहाँ चौबीस दे रखा है तो चौबीस हमारा हो जाएगा। चाल हमारा क्या होगा, तो चाल के विषय में देखिए अनुकूल जब दोनों चलेगा तो इस पीरियड में इस नदी में यह जो नदी नाव चलने वाला है जोड़ के होगा, यानी उसकी चाल को जोड़ के करेंगे हम, यानी बारह किलोमीटर प्रति घंटा होगा। तो बारह दुना के चौबीस यानी दो घंटे का time तो यहाँ से लगने वाला है। यहाँ तक क्लियर हो गया। जब उल्टा दिशा में चल रहा है तो यहाँ से भी time क्या लगेगा, डिस्टेंस बाई स्पीड के तहत। तो आप बोलेंगे सर डिस्टेंस तो वही रहेगा ना, सॉरी नहीं, ध्यान दीजिएगा यहाँ थोड़ा सा चेंज किया है, इसी बात को आपको गौर करना है कि 16 किलोमीटर सिर्फ प्रतिकूल दिशा में आ रहा है और आने के बाद जो स्पीड वहाँ देखा जा रहा है तो क्या होगा, घटा के होगा, क्योंकि दोनों अलग अलग दिशाओं में चल रहे हैं। तो स्पीड में आठ हो जाएगा और आठ दूना के सोलह, यानी दो घंटा यहाँ से भी लग रहा है। अब आपसे कोई कहेगा बताइए सर कि समय कितना लगा, तो क्या कहेंगे आप? आप बोलेंगे सर चार घंटा। ऐसा होता कैसे, इसको देखिए रियल लाइफ में थोड़ा समझिए। जैसे आपको एक स्थान से कहीं दूसरे स्थान जाना है, लेकिन हुआ क्या, देखिए आपको यहाँ से चल के यहाँ जाना था, लेकिन आप किसी कारणवश जाते जाते यहाँ तक चले गए, फिर पुनः वापस लौट के आ गए। गए तो 24 किलोमीटर की यात्रा तय किए, लेकिन आपको पता चले नहीं नहीं ये हमारा जगह नहीं, हमको तो यहीं रुकना था, तो 16 किलोमीटर का यात्रा आप पुनः रिटर्निंग में तय किए। तो कुछ ऐसा ही घटना इनके साथ भी घट रहा है। इस प्रकार से पूछा जा रहा है कि आपको समय कितना लगेगा, तो आप बताइएगा सर कि हमें चार घंटे का समय लगेगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। एक तैराक एक बिंदु ए से धारा के विरुद्ध पाँच मिनट तक तैरता है और उसके बाद धारा के साथ अगले पाँच मिनट तक तैरकर बिंदु बी तक पहुंच जाता है। तदनुसार यदि ए बी सौ मीटर हो तो धारा के जो धारा की गति है उसके विषय में पूछ रहा है कि क्या होगा और किलोमीटर प्रति घंटा में बताना है। थोड़ा सा सिर्फ समझिएगा ऐसा कैसे घटना घट रहा है। जैसे मान लेते हैं यह बिंदु ए है और इस बिंदु को हम मान लेते हैं बी है। वह कह क्या रहा है कि सबसे पहले वह क्या कर रहा है कि धारा के विरुद्ध वह जाता है पाँच मिनट तक। तो धारा के विरुद्ध जाता है पाँच मिनट तक, यहाँ तक देखिए पाँच मिनट तक यह समय दे रहा है और जा रहा है। और जाने के बाद वह क्या कर रहा है, वह विरुद्ध, विरुद्ध मतलब कि धारा इस दिशा में है और वह जा रहा है इस दिशा में, ऐसा कर रहा है, यानी दोनों क्या है अलग अलग दिशा में है। तो जब जा रहे हैं तो यहाँ तक पहुँचे और इस बिंदु को हम मान लेते हैं P Q R S T, ठीक है, कुछ भी मान लेते हैं, टी मान लेते हैं या यस मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, यस मान लेते हैं। यस तक वह जाता है, यहाँ पाँच मिनट तक जाता है। फिर वह क्या किया कि वह दिशा में, उसी दिशा में, तो जब उसी दिशा में आएगा यानी कहने का अर्थ है कि धारा की जो दिशा है इधर की ओर है, तो फिर वह लौट कर आएगा, यानी दोनों एक ही दिशा में हो गए। जब दोनों एक ही दिशा में आ रहे हैं तो यहाँ भी पाँच मिनट तक चल रहा है, पाँच मिनट तक चल रहा है। और चलने के बाद हमसे क्या पता चल रहा है कि वह देखा कि पाँच मिनट तक चलने के बाद बिंदु बी तक पहुंच गया। हालांकि देखिए यह बी बिंदु आपको यहाँ नहीं समझ में आ रहा होगा, तो बिंदु बी, जो बिंदु बी है वह यहाँ भी हो सकता है, जनरली होगा ही, अभी आपको बता दें कैसा होगा, कैसे होगा ये, तो इस बात को थोड़ा समझिएगा। यानी पहले वह इधर की ओर गया धारा के विरुद्ध पाँच मिनट तक, फिर वापस लौटा धारा के साथ यह बी बिंदु पर, और पता क्या चला कि ए बी के बीच की जो दूरी है वह क्या है, सौ मीटर की है। ऐसा ही कुछ देखा जा रहा है। फिर से समझने का प्रयास कीजिएगा, जैसे हमें इस बिंदु से जाना था इधर, लेकिन हम गलती से इधर की ओर चले गए और यहाँ जा रहे हैं इधर की ओर, तो देख रहे हैं कि हम उल्टा दिशा में जा रहे हैं, यानी धारा की भी दिशा इधर नहीं है और हम जा भी रहे हैं, यानी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। तो इधर गए, फिर पता चला यहाँ जाने के बाद कि नहीं नहीं हमको यहाँ नहीं जाना था, हमको तो इधर जाना था। फिर रिटर्न होके लौट के आए। जितना समय यहाँ सिर्फ इतना दूरी तय करने में लगा था, उसको उतना ही समय हमको यहाँ से लेकर यहाँ तक आने में उतना ही समय लग रहा है। ऐसा इसलिए लग रहा है क्योंकि यहाँ हम विरुद्ध आ, मतलब यात्रा कर रहे थे धारा के विरुद्ध, और यहाँ धारा के साथ कर रहे हैं, यानी यहाँ जब धारा के साथ करेंगे तो धारा भी हमारी मदद करेगी। इसी बात को समझना है आपको।
थोड़ा समझिएगा, जब ऐसा कंडीशन घट रहा है तो हम मान के चल रहे हैं कि जब इधर की ओर गाड़ी चल रही है, यानी जो नाव है वह इधर की ओर चल रही है, तो उस पीरियड में इसका जो चाल होगा वह क्या होगा, उल्टा होगा, यानी कि विपरीत है तो घटा के होगा। और मान के चल रहे हैं कि देखिए यहाँ यदि जो धारा की चाल है उसको हम लोग वाई मान रहे हैं और इसका जो चाल है उसको यक्स मान रहे हैं, यानी नाव की चाल को इसको नाव मान ले रहे हैं पहले दूसरे वाले को, नाव का यक्स है और धारा का वाई है, इसको मीटर प्रति सेकेंड में हम लोग मान के चल रहे हैं। तो मीटर प्रति सेकेंड में मान के चल रहे हैं, तो यहाँ से थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ से लेकर यहाँ तक जब जा रहा है तो इसके द्वारा भी दूरी तय किया जाएगा, और यहाँ से लेकर यहाँ तक जब जा रहा है यानी ऐसे करके रिटर्न होकर आ रहा है तो वहाँ भी दूरी तय किया जाएगा। सबसे पहले हम जाने के समय में देखेंगे कि जो दूरी है वह क्या तय किया जा रहा है। तो आप बोलिएगा सर कि दूरी बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है। स्पीड हमें देखा क्या जा रहा है कि हमारा स्पीड यक्स माइनस वाई होगा क्योंकि विपरीत दिशा में जा रहा है, तो यक्स माइनस वाई ऐसे। आ, उसके बाद जो लगने वाला समय है, समय कितना, पाँच मिनट का, तो पाँच गुणे साठ कर देते हैं। ऐसा क्यों, क्योंकि इसको हम सेकेंड में कन्वर्ट कर दिए, यानी यह क्या होगा, ए से लेके यस तक की दूरी होगा। इस बात को हम कह सकते हैं ए एस की दूरी। उसके बाद जब वह क्या कर रहा है, मतलब यहाँ से जा रहा है और फिर यह रिटर्न इस बिंदु से फिर रिटर्न होके यहाँ तक आ रहा है, तब उस पीरियड में देख रहा है, यानी कि यस बी, इस बात को हम कह सकते हैं जो यस बी आ रहा है, यस से लेकर बी तक आ रहा है, तो उस पीरियड में जो चाल देखा जा रहा है क्या है, यक्स प्लस वाई का, और समय कितना है उतना ही है, यानी कि पाँच गुणे साठ समय है। यहाँ तक क्लियर है, इतना हो जा रहा है। अब उसके बाद हमसे कह रहा है कि आप बताइए कि इन दोनों का अलग अलग चाल क्या है। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। दोनों का चाल तो जनरली पूछ नहीं रहा है, हमें सिर्फ धारा का पूछ रहे हैं, नहीं वाई का वैल्यू पूछ रहा है, तो वाई का वैल्यू हम निकाल रहे हैं। उससे पहले थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। जब यह दूरी है तो यहाँ की दूरी बी, ए बी की जो दूरी है वह सौ किलोमीटर है, तो हम कर रहे हैं कि ए टोटल ए बी का दूरी निकालने के लिए पूरा दूरी में से ए एस की दूरी को घटा सकते हैं, पूरा दूरी यानी एस बी में से ए एस को घटा सकते हैं, S B minus A S हो जाएगा। ऐसा कर देंगे, देखिए S B minus A S बराबर क्या हो जाएगा भाई, ए बी होगा। यानी ए बी की दूरी को निकालने के लिए एस बी में से ए एस को घटाएंगे तो आसानी से निकल जाएगा। देखिए सिर्फ यहाँ क्या है, फिगर को समझना ज़्यादा जरूरी हो जाता है। तो इस पीरियड में देखेंगे तो एस बी हमारा क्या है, तो यहाँ है यक्स प्लस वाई, इसको हम मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं एक ही बार डायरेक्ट, अच्छा हो जाएगा। आ, चाहे नहीं भी करेंगे तो हो जाएगा, छः पाँच तीस, तीन सौ कर देते हैं डायरेक्ट। देखिए तीन सौ इंटू क्या हो जाएगा, यक्स प्लस वाई हो जाएगा। और उसके बाद यदि इसको देखा जाए तो हमको घटाना है तो माइनस यक्स माइनस वाई तो हो ही जाएगा, और साथ में अभी क्या है मल्टीप्लाई भी रहेगा, यानी पाँच गुणे साठ जो है वह क्या हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। आप कह सकते हैं कि सर यहाँ से तीन सौ ले लीजिए कॉमन और उसके बाद यहाँ इसको सही कर दीजिए, यानी यक्स प्लस वाई तो हो ही जाएगा यहाँ, यहाँ तक क्लियर है। और उसके बाद आपको थोड़ा सा सिर्फ दिमाग लगाना है कि यहाँ जो माइनस है इसके अंदर जब जाएगा तो उसको कन्वर्ट करेगा, जो प्लस है उसको माइनस में, यानी माइनस एक्स प्लस वाई हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। और उसको सोल्व कीजिएगा तो क्या होगा, इसको इसको काट सकते हैं, यहाँ से जो होगा वो क्या होगा, टू वाई हो जाएगा। और ए बी हमको सौ किलोमीटर दिया है तो हम सौ बराबर क्या लिख सकते हैं भाई, हाँ तीन सौ गुणे टू वाई, यहाँ तक हो सकता है। आ, इसको देखिए अब तीन दुना के छः सौ हो सकता है, यानी देखिए हम यहाँ लिख रहे हैं कि सौ बराबर छः सौ क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। और वाई का वैल्यू निकालने के लिए सौ बटा में छः सौ कर सकते हैं, और क्या हो जाएगा, वन बटा में सिक्स हो जाएगा, ऐसे करके वाई का वैल्यू। यहाँ तक क्लियर है। लेकिन यह कैसा है वाई भाई, हम आपको बताए थे कि इसको हम लोग मान के चल रहे हैं मीटर प्रति सेकंड में, लेकिन हमको क्या पूछ रहा है, हमको पूछ रहा है कि किलोमीटर प्रति घंटा में बताइए। तो किलोमीटर प्रति घंटा में बताने के लिए एक काम हम लोग करते हैं कि एक बटा में छः में क्या करते हैं, बड़ा बनाने के लिए बड़ा वाले से गुणा कर देते हैं। छः त्रि अठारह तीन हो जाएगा, और पाँच से जब इसको डिवाइड करें तो पाँच छः के तीस जीरो पॉइंट छः हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है, यानी जीरो पॉइंट छः किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। आप आसानी से समझ लीजिए, थोड़ा सा सिर्फ यहाँ समझना, समझने का ज़रूरत है कि जब विपरीत दिशा में चल रहा है तो उस पीरियड में एक बार डिस्टेंस देखेंगे, और जब आ, उसके अनुकूल दिशा में चल रहा है, यानी कि समझ पा रहे हैं, अनुकूल यानी कि एक ही दिशा में चल रहा है, तो उस पीरियड में जो इसका डिस्टेंस होगा उसको निकाल देंगे, और इस डिस्टेंस को किसी भी तरह से ए बी निकालने के लिए माइनस करके यहाँ तक हम पहुँचेंगे, और वाई का वैल्यू हम डायरेक्ट यहाँ तक निकाल सकते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल है, जो इसका लैंग्वेज है थोड़ा सा हार्ड था, बस इसीलिए आपको हो सकता है कि इसमें समझने में प्रॉब्लम हो। दोबारा देखिएगा, समझने का सिर्फ इस फिगर को समझिए, उसके बाद क्वेश्चन समझने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए हम लोग एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। एक व्यक्ति धारा के विरुद्ध नौका को तीन चौथाई किलोमीटर खेने में ग्यारह सही एक बटा चार मिनट लेता है और वापस लौटने में सात सही एक बटा दो मिनट का समय लेता है, और पूछा जा रहा है कि स्थिर जल में व्यक्ति की गति बताइए। देखिए यहाँ जो बताया क्या जा रहा है कि वह विपरीत दिशा में चल रहा है, यानी एक बार एक, एक बार ऐसे और एक बार ऐसे, यानी जब विपरीत दिशा में चल रहा है तो तीन बटा चार किलोमीटर की जो दूरी है उसको तय करने में जो समय लग रहा है, क्या लग रहा है भाई, तो समय शुरू में लग रहा है ग्यारह सही एक बटा चार मिनट। देखिए किलोमीटर है तो हम लोग इसको देखिए लास्ट में हमसे जो पूछ रहा है कि गति बताइए, तो किलोमीटर प्रति घंटा में हम लोग गति बता दे रहे हैं, तो इसको हम लोग घंटा में कन्वर्ट कर दे रहे हैं। उससे पहले इसको देखिए, पहले सोल्व कीजिएगा तो ग्यारह चौक चौवालीस एक पैंतालीस बटा में क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। घंटा में बदलने के लिए साठ से क्या जाता है भागा, आप जानते हैं, तो साठ से कर दे रहे हैं भागा, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, यानी क्या हो जाएगा तीन बटा में सोलह घंटा हो जाएगा यहाँ तक। उसके बाद वह रिटर्न हो रहा है, यानी इसी दूरी को फिर रिटर्न तय कर रहा है, तो उस पीरियड में जो दोनों का डायरेक्शन होगा सेम डायरेक्शन हो जाएगा, यानी एक ही दिशा में होकर आएगा। तो इसी तीन बटा चार किलोमीटर की जो दूरी होगी इसको तय करने के लिए बताया जा रहा है कि जो समय लग रहा है, क्या लग रहा है भाई, सात सही एक बटा दो, सात सही एक बटा दो मिनट लग रहा है, यहाँ तक क्लियर है। और इसको भी सोल्व कीजिएगा तो सात दूना के चौदह एक पंद्रह, पंद्रह बटा में क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। और इसको घंटा में कन्वर्ट कीजिएगा जब तो होगा क्या, इसको हटा देते हैं। देखिए साठ से कर देंगे भागा, और जब साठ से भागा करेंगे तो पंद्रह चौके साठ, चार दूना के आठ, यानी एक बटा में आठ घंटा लगेगा।
यहाँ तक हो गया। अब हम लोग थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं कि इस हिसाब से और इस किलोमीटर की दूरी को तय करने के लिए जो स्पीड होगा वो क्या होगा। तो हम पहले इस स्पीड के हिसाब में बात करते हैं कि जब दोनों अलग अलग दिशाओं में चल रहे हैं तो वहाँ से जो स्पीड निकल रहा है वो क्या निकल रहा है। तो स्पीड हम लोग देखते हैं, स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस बाई टाइम, और डिस्टेंस हमारा तीन बटा चार है और टाइम क्या है भाई, यहाँ तीन बटा सोलह है, तीन बटा सोलह है। तो तीन से तीन कट जाएगा, चार से चार चौके सोलह, यानी इस बात को कह सकते हैं, ध्यान से देखिएगा यह ऊपर जाएगा तो होगा क्या, चार किलोमीटर प्रति घंटा। आप इसको सोल्व कर सकते हैं, इसके विषय में हम ज़्यादा बात करने वाले नहीं हैं। उसी तरह से यदि इस स्पीड के विषय देखिए, ये वाला जो है इसके लिए स्पीड है, जब दोनों एक ही दिशा में चल रहे हैं तो उसके लिए जो स्पीड होगा तो डिस्टेंस बाई टाइम करेंगे, डिस्टेंस क्या है तीन बटा चार है और जो टाइम लगने वाला क्या है एक बटा आठ है, और एक बटा आठ चार दूना के आठ दो हो जाएगा, यानी इसको जब ऊपर करेंगे तो क्या हो जाएगा, और तीन दूना के छः हो जाएगा, छः किलोमीटर प्रति घंटा। आप आसानी से थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा कि यहाँ जो चाल है वह क्या है, विपरीत डायरेक्शन का है। यदि यक्स और वाई चाल माना जाए तो यह घटा के होगा क्या, चार, और यह जो है सेम डायरेक्शन का है तो यह जोड़ के होगा, यानी यक्स प्लस वाई बराबर छः। और इसको सोल्व कीजिएगा तो होगा क्या, टू एक्स बराबर छः चार दस हो जाएगा, यक्स का वैल्यू क्या आएगा पाँच। यानी यक्स किसको हम मान के चल रहे हैं, हम लोग नाव को मान के चल रहे हैं, नाव हो या व्यक्ति हो, और इसको किसको मान के चल रहे हैं, धारा को मान के चल रहे हैं। अब आपको समझ में आ जाना चाहिए कि जो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है वह क्या है, व्यक्ति की चाल है। बहुत ही सिंपल वे में समझाने का प्रयास किए हैं। देखिए थोड़ा सा इसका क्वेश्चन में थोड़ा सा सिर्फ क्या हो जाता है, कैलकुलेशन रहता है, जो कि आपको समझने की जरूरत होती है। यहाँ हम कुछ नहीं किए हैं, एक बार ध्यान दीजिएगा तो यहाँ से हम एक बार स्पीड निकाले हैं अनुकूल के लिए, एक बार प्रतिकूल के लिए, और दोनों को यक्स वाई मान के हम अलग अलग करके पाँच किलोमीटर प्रति घंटा ला दिए हैं। आशा है कि जो भी इस वीडियो में बताया गया है टोटल आपको समझ में आया होगा। तो देखिए आज का हम यहीं लास्ट करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।